सुरक्षित बचत के लिए बैंकों में Fixed Deposit करवाना आज भी सबसे सुरक्षित माना जाता है। इसकी वजह FD पर मिलने वाला बढ़िया ब्याज होता है, जिसकी वजह से लोग इसमें पैसा निवेश करने के लिए प्रेरित होते हैं। अब बैंक में FD करवाने वाले लोगों के लिए खुशखबरी सामने आई है। सार्वजनिक क्षेत्र के Bank of Baroda ने फिक्स्ड डिपॉजिट्स पर ब्याज दरों में बढ़ोतरी करने का ऐलान किया है। बताते चलें कि भारतीय रिजर्व बैंक ने हाल में रेपो रेट में बढ़ोतरी की है। इसके बाद से बैंकों ने भी अपने ब्याज दरें बढ़ानी शुरू कर दी है। बैंक अब लोन पर ब्याज दरें बढ़ाने के साथ ही उनमें जमा धनराशियों पर ये दरें बढ़ा रहे हैं। यानी कि ब्याज दरें बढ़ने से आपको कुछ नुकसान हो रहा है तो कुछ फायदा भी हो रहा है। इसी कड़ी में अब सरकारी सेक्टर के Bank of Baroda ने भी FD पर मिलने वाले ब्याज की दरों में बढ़ोतरी की घोषणा की है। Bank of Baroda की ओर से की गई घोषणा के मुताबिक अब एक साल में पूरी होने वाली FD पर पाँच दशमलव तीन शून्य प्रतिशत की दर से ब्याज मिलेगा, जबकि एक से दो साल तक की FD पर पहले की तरह पाँच दशमलव चार पाँच फीसद की दर से ब्याज मिलता रहेगा। अगर दो से तीन साल तक की FD की बात करें तो उस पर पाँच दशमलव पाँच शून्य प्रतिशत मिलेगा, जबकि तीन से दस साल तक की अवधि वाली FD पर ब्याज दर पाँच दशमलव तीन पाँच फीसदी से बढ़ाकर पाँच दशमलव पाँच शून्य फीसदी कर दी गई है। बैंक ने छोटी अवधि के FD पर भी ब्याज दरें बढ़ाने का ऐलान किया है। अब सात से पैंतालीस दिनों में मैच्योर होने वाली FD की ब्याज दरें दो दशमलव आठ शून्य फीसदी से बढ़ाकर तीन फीसदी कर दी गई है। वहीं छियालीस से एक सौ अस्सी दिनों में पूरी होने वाली FD की ब्याज दरें तीन दशमलव सात शून्य फीसदी से बढ़ाकर चार फीसदी कर दी गई हैं। इसके अलावा एक सौ इक्यासी दिनों से दो सौ सत्तर दिनों तक के Fixed Deposit पर बैंक अब चार दशमलव तीन शून्य प्रतिशत के बजाय चार दशमलव छह पाँच फीसद की दर से ब्याज देगा। वहीं दो सौ इकहत्तर दिनों से एक साल तक की अवधि वाली जमा राशियों पर भी चार दशमलव छह पाँच प्रतिशत की दर से ब्याज मिलेगा। Bank of Baroda के ऐलान के मुताबिक FD की बढ़ी हुई ब्याज दरें 28 जुलाई यानी गुरुवार से लागू हो गई हैं। बैंक ने दो करोड़ रुपए से कम जमा राशि वाली FD के लिए ये ब्याज दरें बढ़ाई हैं। बैंक की घोषणा के मुताबिक अब वह कॉमन पब्लिक के लिए तीन से पाँच दशमलव पाँच शून्य फीसदी और सीनियर सिटीजन के लिए तीन दशमलव पाँच शून्य फीसदी से छह दशमलव पाँच शून्य फीसदी तक की ब्याज दरें दे रहा है। बताते चलें कि Bank of Baroda से पहले Punjab and Sind bank, Indian Overseas bank, Axis bank, SBI, IDBI समेत कई अन्य बैंक भी अपने FD की ब्याज दरें बढ़ाने की घोषणा कर चुके हैं। Bureau report, news wing.